इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे एचएम और यहाँ पे ssd के बीच में ECS T10 का आज के दिन का जो पहला मैच खेला जाएगा। डिटेल में कवर करेंगे भाई, वीडियो कंप्लीट देखना, ठीक है। दोनों टीम्स के साइड से कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है, कौन से ग्यारह प्लेयर आप लोग अपनी टीम में पिक करोगे, कैप्टनसी किसको करोगे, वाइस कैप्टनसी किसको करोगे, सारी चीज़ें आगे वीडियो में देखेंगे। और आपको जो प्लेयर मैं इस वीडियो में बताऊंगा ना, वो प्लेयर आपको अपनी टीम में जरूर पिक करने, उनमें से किसी भी प्लेयर को गलती से भी ड्रॉप मत कर देना, क्योंकि एक भी प्लेयर अगर आपने ड्रॉप किया ना भाई, आपका हो सकता है एक ही प्लेयर के पीछे पूरी टीम भी खराब हो जाएगी, ठीक है। तो वो गलती मत करना, कंप्लीट वीडियो देखना। जो प्लेयर बताऊंगा आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में, जरूर अपनी टीम में पिक कर लेना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूं, आपके फायदे की बात बोल रहा हूं भाई, जितना उसके ना आप लोग टी टेन के अंदर ग्रैंड लीग के ऊपर ज़्यादा फोकस किया करो। स्मॉल लीग में आपको ये समझ लो भाई इन्वेस्ट करना ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर यार एक पॉइंट का भी डिफरेंस रहेगा ना, आपकी पूरी टीम खराब हो जाएगी स्मॉल लीग के अंदर। और ग्रैंड लीग के अंदर अगर आपकी टीम नॉर्मल भी परफॉर्म करेगी ना, एटलीस्ट आपकी एंट्री तो वापस आई जाएगी, आपका कुछ जाएगा नहीं, ठीक है। तो ये बात मेरी हमेशा ध्यान में रखना, जितना उसके टी टेन मैचेस में ग्रैंड लीग के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है। ओनली चार से पाँच टीम्स बनाओ, इससे ज़्यादा टीम्स आपको नहीं बनानी, क्योंकि इससे ज़्यादा टीम बनाने जाओगे ज़्यादा रिस्क आप लोग लोगे और भाई फिर और चीज़ें आपके लिए रिस्की बन जाएगी, ठीक है। तो वो ध्यान में रखना, मैक्सिमम टू मैक्सिमम चार से पाँच टीम्स क्रिएट करो, ठीक है। बाकी डिटेल में आगे हम लोग सारी चीज़ें देखने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना। किसी भी मैच की वीडियो आगे अपलोड होगी आप लोगों के पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा। सभी टी टेन मैचेस की वीडियोज़ मैं आपके लिए कवर कर रहा हूँ। अगर आपको हर टी टेन मैच की वीडियो चाहिए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लेना। वीडियो पसंद आई, वीडियो में बताई गई इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। ये हमारा Telegram Channel है, अगर आप लोग टेलीग्राम के साथ में नहीं जुड़े भाई बहुत कुछ मिस करोगे। टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी वीडियो के comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। तो उसके बाद में कोई भी अपडेट्स होती है फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे अगर कोई भी चेंज किया जाएगा, क्योंकि आपको पता है हर मैच में ऑलमोस्ट इनकी प्लेइंग इलेवन चेंज होती रहती है भाई, और टीम के अंदर अगर कोई भी चेंज होगा तो फाइनल जो टीम रहेगी वो टॉस के बाद आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। comment सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम का, फटाफट जाइए भाई, टेलीग्राम के साथ में जरूर आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ से बात करते हैं मैच के बारे में, तो सबसे पहले हम लोग चलेंगे भाई विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में। पहली ऑप्शन आपके पास में रहेगी यहाँ पे आर खान की, दूसरी ऑप्शन ए अली की रहेगी, तीसरी ऑप्शन रहेगी ए कोरंगा की। सभी प्लेयर के बारे में बताऊंगा कौन कहाँ पे बैटिंग करेगा, पिछले दो तीन मैच की फॉर्म आपको प्लेयर की किस प्रकार की देखने को मिली। एचएम की साइड से आर खान की अगर बात करें, पिछले दोनों मैचेस में ओपन किया भाई, एक मैच में थर्टी सिक्स की पारी और एक मैच में पाँच रन की पारी, ठीक है। ऑन एन एवरेज परफॉर्मेंस देखने को मिला, लेकिन जो प्लस पॉइंट हो सकता है वो ये है कि भैया ओपन करने वाले प्लेयर है और दस ओवर का मैच है तो ओपनर्स या फिर टॉप ऑर्डर के जो बल्लेबाज होंगे वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, क्योंकि दस ओवर के मैच में नीचे वाले प्लेयर को टीम में पिक करोगे तो शायद उसका उतना ज़्यादा बेनिफिट आपको ना मिले, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग लेना चाहो आर खान को अपनी टीम में ले सकते हो। उसके बाद में ए अली की ऑप्शन नहीं है, अब ये भी आपको ओपन करते हुए दिख सकते हैं। पिछले दोनों मैचेस में इस प्लेयर ने भी ओपनिंग करी है भाई एचएम की साइड से, इन्होंने भाई एक मैच में सत्रह रन की पारी और एक मैच में चौंतीस रन की पारी, मतलब दोनों ओपनर्स जो आपको दिखेंगे एचएम की टीम की साइड से, दोनों ने एवरेज परफॉर्मेंस पिछले दोनों मैचेस में करके दिखाई। अब इस मैच में भी ये मत समझना कि भाई ये प्लेयर आपको सेम पोजीशन पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे, हो सकता है इस मैच में बैटिंग ऑर्डर चेंज हो जाए, क्योंकि ये दस ओवर का मैच है। टी टेन मैच में ये चीज़ें अक्सर आपको देखने को मिलती रहेंगी कि बैटिंग ऑर्डर ऑलमोस्ट आपको हर मैच में इनका चेंज होता हुआ दिखेगा, ठीक है। लेकिन लेना चाहो दोनों प्लेयर्स के साथ में जा सकते हो। उसके बाद में एच कोरंगा की ऑप्शन है, कोरंगा जो कि आपको दिखेंगे भाई SSD की टीम की साइड से ये देखो वन डाउन भी बैटिंग कर सकते हैं, ये सेकंड डाउन पे भी बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन अगर मैं पिछले दोनों मैचेस की बात करूँ ना, उनमें उतनी बढ़िया फॉर्म नहीं है। दोनों मैचेस में सिर्फ एक एक रन की पारी इन्होंने खेली, लेकिन ये प्लेयर प्लेयर टैलेंटेड है। इस मैच में आप लोग एज ए डिफरेंशियल अपनी टीम में जगह दे सकते हो। सेफली अगर आपको खेलना तो भाई आर खान और यहाँ पे ए अली, दो आपके पास में बेस्ट ऑप्शन है। दोनों में से किसी को भी पिक करो, चॉइस आपकी, क्योंकि पिछले दोनों मैचेस में लगातार दोनों प्लेयर्स ने ओपनिंग करी है। कौन सा प्लेयर परफॉर्म करेगा वो आपके लक के ऊपर जाएगा। फिलहाल मैं ए अली के साथ में चलूंगा। बैटिंग डिपार्टमेंट के अंदर आओगे यू चौधरी, जो कि SSD की साइड से ओपनिंग करेंगे। इन्होंने पिछले दो मैच में चौदह रन की और बावन रन की इनिंग खेली है। प्लस पॉइंट वही है कि दोस्तों ओपन करने वाला प्लेयर है तो आपके काम कहीं ना कहीं आ सकता है। फिलहाल यू चौधरी को टीम में पिक करेंगे। उसके बाद एचएम की साइड से आजम मोहम्मद रहेंगे। इनके बारे में आपको मैं बता दूं भाई, ये देखो पिछले दो मैच में एक मैच में चार रन की पारी और एक मैच में उनतालीस रन की पारी, वन डाउन इन्होंने बैटिंग करी है। लेना चाहो अपनी टीम में ले सकते हो। फिलहाल मैं टीम में पिक नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद में नीचे आओगे, आयुल्ला की ऑप्शन है, उतनी बढ़िया फॉर्म है नहीं। एन विजय सिंह है जो कि आपके लक पे डिपेंड करने वाला प्लेयर है, जेनुअनली बता रहा हूँ, क्योंकि पिछले मैच की अगर बात करूँगा तो लगभग इन्होंने फोर्थ या फिर फिफ्थ डाउन पे बैटिंग करी थी, सोलह रन की पारी खेली थी, लेकिन जस्ट उससे पहले वाले मैच में इन्होंने भाई एक विकेट भी लिया था कंप्लीट दो ओवर की गेंदबाजी करवा के। अब ये गेंदबाजी करेंगे नहीं करेंगे वो कंफर्म कतई भी नहीं है, ये ध्यान रखना, ठीक है। गेंदबाजी करेगा आपके लिए प्लस पॉइंट है, अदरवाइज ये आपके किसी भी काम का नहीं बचेगा। तो लेना चाहो ले सकते हो, अदरवाइज अपनी टीम से ड्रॉप भी करके चल सकते हो। उसके बाद में नीचे कुछ खास ऑप्शन है नहीं, एच जावेद की ऑप्शन आपको ज़रूर मिलेगी। अब एक चीज़ इनके बारे में भी आपको बता दूँ, एच एम की साइड से ये प्लेयर जो रहेगा भाई, ये आपको थोड़ा सा नीचे बैटिंग करता हुआ दिखेगा, लेकिन पिछले दोनों मैचेस में बंदे ने लगातार दो दो ओवर अपने कंप्लीट करे हैं। पिछले मैच में एक विकेट इनके नाम था, यानी कि लास्ट मैच में, उससे पहले वाले मैच में इन्होंने कोई भी विकेट नहीं लिया, लेकिन पिछले दोनों मैचेस में अपने दो ओवर कंप्लीट करे हैं। तो अब ये चीज़ थोड़ा सा कन्फ्यूजन करेगी, क्योंकि बैटिंग सेक्शन के प्लेयर हैं और भाई लगातार दोनों मैच में अपने दो दो ओवर कंप्लीट भी करे हैं। अब हो सकता है इस मैच में एक बार फिर से गेंदबाजी करते हुए आपको दिख जाए, या फिर हो सकता है भाई इस मैच में एक भी ओवर की गेंदबाजी ना भी करे, तो वो चीज़ ध्यान में रखना। हो सकता है टीम इनको इस मैच में बैटिंग ऑर्डर में भी ऊपर प्रमोट कर दे, क्योंकि बैटिंग सेक्शन के प्लेयर है, ऊपर तो आ ही सकते हैं। तो भाई अब थोड़ा सा चीज़ें कंफ्यूजिंग बन जाएगी कि यहाँ पे एच जावेद गेंदबाजी करेंगे या नहीं करेंगे। दूसरी जो चीज़ रहेगी वो ये रहेगी कि भाई पता नहीं ऊपर भी बैटिंग करने आएंगे नहीं आएंगे, मैं रिस्क नहीं ले सकता, फिलहाल इनको टीम से ड्रॉप रखेंगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे कुछ खास ऑप्शन है नहीं, फैजन के साथ में जाना चाहो जा सकते हो, थोड़ा सा नीचे बैटिंग ऑर्डर है, पिछले दो मैच में केवल दस रन कर पाए। करुणाकर की अगर बात करेंगे, ये देखो वन डाउन बैटिंग करना आए थे पिछले मैच में और बारह रन की इन्होंने पारी खेली थी। लेना चाहो अपने हिसाब से देख लेना, बाकी मुझे उतने कुछ खास प्लेयर नहीं दिखे। यहाँ से सेफ ऑप्शन अगर आपको चाहिए तो ए मोहम्मद के साथ में जा सकते हो। ऑलराउंडर डिपार्टमेंट, ये सेक्शन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है। यहाँ से एस अली सैयद, के महमूद, जड हुसैन, ए अहमद, ये सारे के सारे प्लेयर आंख बंद करके भाई अपनी टीम में पिक कर लेना। एफ फारूक के साथ में भी जा सकते हो, because ये अगर बात करूँ एच एम की साइड से थोड़ा सा जो है आपको नीचे बैटिंग करते हुए दिखेंगे, लेकिन भाई पिछले अगर दोनों मैचेस की बात करूँ तो लास्ट मैच में एक विकेट था, उससे पहले वाले मैच में इनके नाम दो विकेट थे, मतलब पिछले दो मैच में तीन विकेट ये निकाल चुके और लगातार दोनों मैचेस में अपने दो दो ओवर यहाँ पे कंप्लीट भी करे हैं, ठीक है। उसके बाद ऊपर आओगे, एस अली सैयद इंपॉर्टेंट है नो डाउट भैया, ओपनिंग करने आएंगे ssd की साइड से। पिछले मैच में बत्तीस रन की पारी और एक विकेट इनके नाम था, उससे पहले वाले मैच में पैंसठ रन की पारी थी, बट वहाँ पर इनको विकेट नहीं मिला, लेकिन अपने कंप्लीट दो ओवर करे हैं। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की चॉइस में लेकर चलोगे सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेगा। उसके बाद में के महमूद की ऑप्शन रहेगी, खालिद महमूद जो कि सेकंड डाउन बैटिंग करने आएंगे HAM की टीम की साइड से। हो सकता है इस मैच में थोड़ा सा ऊपर और बैटिंग करने आ जाए। पच्चीस रन करे थे लास्ट मैच, बट विकेटलेस थे, एक ही ओवर की गेंदबाजी करवाई थी। उससे पहले वाले मैच की अगर बात करूं तो उसमें भाई बैटिंग में कुछ खास नहीं कर पाई, डक के स्कोर पे आउट होके गए थे और गेंदबाजी में भी इनको कोई विकेट नहीं मिला था। लेकिन प्लेयर इंपॉर्टेंट है क्योंकि दो ओवर की गेंदबाजी के साथ में टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी जरूर करेगा। उसके बाद में रहेगी दोस्तों जेड हुसैन की ऑप्शन। अब इनके बारे में अगर बात करें तो ये थोड़ा सा आपको नीचे बैटिंग करते हुए दिखेंगे ssd की टीम की साइड से, ठीक है, लेकिन गेंदबाजी से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं because last match एक ओवर की गेंदबाजी एक विकेट इनके नाम था और भैया सेकंड मैच में भी इन्होंने एक विकेट लिया था, मतलब पिछले दो मैच में ये दो विकेट ऑलरेडी निकाल चुके हैं, तो ये ध्यान में रखना। बाकी ए अहमद की ऑप्शन है जो कि आपको दिखेंगे कौन सी टीम की साइड से भाई, HAM की साइड से। लास्ट मैच की बात करूँ, इन्होंने थर्ड डाउन पे बैटिंग करी थी, ठीक है, और भैया अगर पिछले मैच की बात करें तो अट्ठाईस रन की पारी थी, विकेट इनको मिला नहीं। उससे पहले वाले मैच में छब्बीस रन करे और चार विकेट लिए थे और दो ओवर अपने कंप्लीट करवाई पिछले दोनों मैचेस में। क्यों ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है अब आप लोग समझ सकते हो, कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी की सबसे बेस्ट चॉइस में आप लोग इनको लेकर जरूर चलोगे। उसके बाद देखो एम जाडवेस्ट की ऑप्शन है। अब इनके बारे में आपको मैं बता दूँ, ssd की साइड से जाडवेस्ट की अगर बात करें तो इन्होंने थर्ड या फिर फोर्थ डाउन बैटिंग करी थी पिछले मैच में, तेरह रन करे थे बैटिंग में, बट गेंदबाजी में सिर्फ एक ओवर करा था, उसमें ये विकेटलेस थे। अब लेना चाहो ले सकते हो, चॉइस आपकी अपनी रहेगी, ठीक है। सभी प्लेयर्स के बारे में बता दिया तो ये पांच प्लेयर आपको ऑलराउंडर डिपार्टमेंट से जरूर टीम में पिक करने हैं। उसके बाद में बॉलिंग डिपार्टमेंट में आओगे, मोहम्मद मुनीर इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अगर खेलेगा दो ओवर आपको शायद अपने कंप्लीट करता हुआ दिख सकता है, क्योंकि पिछले मैच में दो ओवर की गेंदबाजी करवाई थी और एक विकेट इनके नाम था, ठीक है। तो यहाँ से मुनीर को रखेंगे। गदारिया को लेना चाहो भाई गदारिया के साथ में जा सकते हो, पिछले मैच में गेंदबाजी नहीं करी वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद में ए हुसैन, ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है because अगर मैं इसकी बात करूँगा ए हुसैन की, जो कि ssd की साइड से गेंदबाजी करेंगे, पिछले दोनों मैचेस में दो दो ओवर अपने कंप्लीट भी करे, लास्ट मैच में एक विकेट लिया था, उससे पहले वाले मैच में ये विकेट लेस थे, ठीक है। दो ओवर कंप्लीट करेंगे वो प्लस पॉइंट रहेगा। उसके बाद में क्यू राशिद के साथ में जाना चाहो जा सकते हो, उतने कुछ खास वो मुझे दिखी नहीं। यहाँ से देखो एस अब्दुल्ला की, ये टोटली आपके लक के ऊपर डिपेंड करेगा प्लेयर, क्योंकि मैं भैया स्टार्टिंग से बोलते हुआ हूँ कि ये प्लेयर आपके लिए डिफरेंशियल रहेगा, तो आप लोग मान के चलो इस मैच में भी ये प्लेयर आपके लिए डिफरेंशियल हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि पहले वाले अगर मैं आपको स्टैट्स बताऊँ तो यहाँ से देखोगे एस अब्दुल हक ने लास्ट मैच में दो ओवर कंप्लीट करे, विकेटलेस थे। उससे पहले वाले मैच में इन्होंने दो विकेट लिए थे, दो ओवर की गेंदबाजी करवा के दो ओवर अपने कंप्लीट कर रहे हैं, बट विकेट्स इनको उतने ज़्यादा नहीं मिल पा रहे, वो थोड़ा सा इशू है। बाकी प्लेयर इंपॉर्टेंट है, दो ओवर कंप्लीट करेंगे डेफिनेटली विकेट निकालने के चांसेस बनेंगे, ठीक है। दस प्लेयर की टीम क्रिएट हो चुकी है। अभी फाइनल प्लेयर का जो सिलेक्शन करना है वो यहाँ से आप लोग सीधा सीधा बैटिंग सेक्शन से ए मोहम्मद को ले लेना, या फिर विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट से आर खान, या फिर भैया आप लोग यहाँ पे एच कोरंगा के साथ में भी जा सकते हो। फिलहाल ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन आप लोग देख पाओगे, कुछ इस प्रकार अपना जो है टीम का सिलेक्शन बनेगा। अब ये ग्यारह प्लेयर सबसे सेफ आपके लिए ऑप्शंस बनेगी, ठीक है। इनमें से अगर आपको किसी प्लेयर को अपनी टीम से ड्रॉप करके अदर किसी प्लेयर को पिक करना भाई कर सकते हो, लेकिन सबसे बेस्ट जो ग्यारह प्लेयर है वो हमने पिक कर लिए। अब देखो कैप्टनसी तो आपको मैं सीधा सीधा बता दूं, मेरी टीम में यहाँ पे एस अली सैयद भी रहेगी। अब वाइस कैप्टनसी में आपके पास में बहुत सारी ऑप्शन है, के महमूद को ट्राई करो, ए अहमद को ट्राई करो, फारूक को ट्राई कर सकते हो, ये आपके लिए अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं भाई, ठीक है। और जड हुसैन थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर नीचे है, सिर्फ आप लोग एज ए गेंदबाज अगर ट्राई कर सकते हो तो भाई कर लेना। फिलहाल मेरी टीम में जो कैप्टनसी रहेगी वो मैं आपको बता दूँ, यहाँ से एस अली सैयद जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ मेरी टीम में एज ए कैप्टन नहीं है, ए अहमद को वाइस कैप्टनसी दे दो, या फिर आप लोग यहाँ पे भाई खालिद महमूद के साथ में जा सकते हो। फिलहाल हम लोग चलेंगे ए अहमद के साथ में। तो ये अपनी जो है ग्यारह प्लेयर की टीम आपको दिखेगी with captain and vice captain. कोई भी चेंज करूंगा, इसके अलावा दो तीन टीम्स मैं और क्रिएट करूंगा ग्रैंड लीग की, जो आपको मिलेगी सिर्फ Telegram Channel पर, तो ज्वाइन कर लेना। comment सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है टेलीग्राम का, फटाफट जाइए और भाई टेलीग्राम के साथ में ज्वाइन जरूर कर लीजिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा, पसंद आए तो भाई वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। कोई भी वीडियो अपलोड होगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और किसी भी मैच की वीडियो आपको मिस नहीं करनी है। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।